बच्चो आपके सामने एक और मज़ेदार उदाहरण है और इसमें ये कहा जा रहा है कि किसी समनांतर चतरभुज के कोणों के सम्धिभाजक एक आयत बनाते हैं ये हमें सिद्ध करना है आप देखिए इस चित्र में आप देख पाएंगे कि एक समनांतर चतरभुज A B C D है औ क moyens देखिए हमें इन खी यह लग दो इन कोणों पने हिसी के एक पुरा इन aun चैनल एक है और और यहीं आट यह सित रचा रह गाड़ड़ाए और ऐस आवर देख रहे हैं वह तो ब устेख्वार आर्थक है इन चारों आर्थकों को जब हमने हाँ पर निर्मेत किया बनाया तो हम देख रहें कि बीच में एक चत्रभुज की आकरिती बन रही है अब हमें इसा कर पाते हैं तो हम बता पाएंगे कि जो बनने वाला चित्र है वह आयत है तो देखें ये समरांतर चत्रभुज की कोड़ों की एक प्रापर्टी है कोड़ों की गोणा है इसे हम देखते हैं यहां तर शुरू करें इस पूरे कोड़ को हम D A B कहने के बजाए कोड़ A यदि कहें तो हमें लिखने में और आपको समझने में भी आसानी होगी इस पूरे क हम सबसे पहले त्रिबुच P, A, B पर अपने ध्यान केंदित करते हैं यहां जो बिंदू P है यह बिंदू A और यह B तो इन तीनों से बनने वाले त्रिबुच को देखे एक लाइन हरे रंग की है दूसरी लाल रंग की और तीसरी निले रंग की इस त्रिबुच की तरह अपने ध्यान लाइए और देखिए कि यह जो कोण है वो A बटे 2 है और यह कोण A है और यह पूरा का पूरा कोण B है और यह जो कोण उसका जो आधा है उसको हम B बटे 2 मान लेते हैं तो इनके बारे में हम बात करें आपको मालूम है कि कोण A कि देखिए चूंकि यह समान अंतर चत्रभुज है इसलिए A D और B C समान अंतर रेखाओं के एक जोड़ा है और A B जो है वो तिर्यक रेखा है जो उन दोनों समान अंतर रेखाओं को क्रम शा ए और B बिंदु पर काट रही है परिसिती में यह पूरा का पूरा कोड A और पूरा का पूरा कोड B दीरक रेखा कि A को और बने वाले दू अंतर कोड़ों की रूप में है आपके सामने और आपको मालूम है कि इन दोनों कोड़ों के योग दो समड़ाख़ यह 180 अज होता है तो आप लिख सकते हैं कि यह पूरा का पूरा कोड़ A और यह पूरा कोड़ B इन दोनों के योगफ़ल होगा 180 अब इस कोड़ A का अर्धक देखिए जो इस त्रिभुच PAB का एक कोड़ है इसका मान एबटे 2 होगा तो आप यह कह लें कि कोड़ SAB जो A बटे 2 है इसे हम लिख लें हाँ पर A बटे 2 औ और यह जो कोड़ होगा इस पूरे का अधा होगा इसको आप B बटे 2 कह सकते हैं तो यह हम इस त्रिभुच की इन दोनों कोड़ की बात करें तो यहां पर हम लिख सकते हैं एक बटे 2 A धन एक बटे 2 यह कोड़ के लिए है कोड़ की माप A है तो हम उसके आदिम आपको ले है धन एक बटे 2 कोड़ B बराबर एक बटे 2 180 यानि यह नब्य अंश को हो जाएगा तो आप इसको लिख ले कि दोनों कोड़ों के अर्दकों का जो योग होगा वो नब्य अंश का होगा अब आप देखिए त्रिभुज ए बी पी पे गौर करिए त्रिभुज ए बी पी में इसके हम तीनों कोड़ों को लिखें अगर तो यह जो कोड़ है वो एक बटे दो है तो कोड कोड एक दो ए धन कोड बी का आधा धन तीसरा कोड कोड पी इस कोड़ों को हम फिसरे प्रत्शित करने धन कोड पी ये बराबर होता है 180 अंश और इन दोनों कोड़ों का जो योग है अभी आपने लिखा है 90 अंश के बराबर तो आप लिख सकते हैं कि 90 अंश धन कोड पी बराबर 180 अंश यदि इसका पक्षांतर कर दे तो रेंड नब्बे हो जागे धर आकर और आपको मिलेगा कोड पी बराबर 180 अंश तो कोड पी का आपको मान मिलेगा नब्बे हैंश आपने इस तरह से सिद्ध किया कि ये जो कोड है वो नब्बे हैंश को हो गया और इससे आप इस तरह से प्रदश्चित करते हैं जो सम कोड को प्रदर्शित करता है. ठीक, इसी तरह से अब देखिए, ये बी बटे दो है और ये सी बटे दो है. और ये जो कोड है, वो भी बी बटे दो, धन, सी बटे दो, धन, क्यू, इसे भी हम लिख लें आगर हम, तो ये जो कोड है, इसको हम लिखेंगे, कोड B का आधा, धन, कोड C का आधा, धन, कोड Q, इस कोड के हम बात कर रहे हैं, धन, कोड, क्यू, ये भी तरिभूश के तिनलों अंतर कोड है, और इसलिए इनका योग भी एक्सुआसियंस होगा, और यहाँ पर फिर से आप देखिए, ये पूरा कोड B, और पूरा कोड C, इन दोनों समनांतर रिखाओं को, तिर्याग रिखाओं, B, C के काटने पर निर्मित हो रहे हैं, और इसलिए इन दोनों का योग भी एक्सुआसियंस होगा, और यदि इनके आदे को जोड़ते हैं, तो ठीक इसी तरह से आप कहा सकते हैं कि, उन दोनों कोडों के अर्दकों का योग नब्यंश होगा, तो आप लिख सकते हैं आपर नब्यंश, धन कोड Q, बराबर 180, और इस तरह से आपको मिलेगा कोड क्यू बराबर 90, तो आप देख पारें कि इस तरभुज में कोड क्यू नब्यंश का है, आप देख रहें कि ये जो कोड है, कोड PQR जो इस चतरभुज के अंदर कोड है, वो इसका शिरसा भी मुग कोड है, और निश्य तरभुज से वो भी इस कोड के बराबर होगा, तो यदि आप इस कोड को भी क्यू से प्रदर्शित करते हैं, तो इसका मान भी आपका नब्यंश होगा, तो आप इस तरह से देख रहे हैं कि इस आयत में आपने दो कोणों को 90 के बराबर सिद्ध कर दिया और ठीक इसी तरह से आप इनके बारे में बात कर सकते हैं कि ये भी 90 को होगा इस क्रभुज के संदर में और ये कोण भी 90 को होगा अब आप देख रहें कि P QRS एक ऐसा चत्रभूच के रूप में आपके सामने हैं जिसके चारों कन नब्य那我們 के हैं आपक लिख लए आपर कोड P बराबर कोड़ Q बराबर कोड R बराबर कोड S बराबर नब्य neuros और एक ऐसा चत्रभुज जिसके चारों कोर नभ्या जिसके हैं चित्रुप से एक आयात होता है तो इस तरह से आप सिद्ध करपाएं कि किसी सम्हन Senator चत्रभुज के कोड़ों के अर्दकों से बनने वाला जो जो चत्रुपुज है जो अंदर बन रहा है वो एक आयत होता है तो बच्चो इस तरह से आपका ये उदाहरन हल हुआ आप इसे प्रमे के रूपे भी देख सकते हैं और इसे हल कर सकते है सोचें एवं चर्चा करें पहला आयत के विगर्ण समान लंबाई के होते हैं संकेत आयत एक समानतर चत्रभुश है दूसरा वर्ग के विगर्ण समान और एक दूसरे को सम कौन पर सम दिभाजित करते हैं